मकसद से नगर निगम ने हर शनिवार नोकार अभियान चलाया है जिसका असर दिख रहा है जी हाँ ये नोकार अभियान जो है वो अब लोगों पर बहुत अच्छे तरीके से हावी हो रहा है और अब लोग चाहते हैं कि वो प्रदुशन मुक्त कम से कम एक दिन वो अपने कार का इस्तमाल ना करें राजधानी राची को प्रदुशन मुक्त बनाने के मकसद से नगर निगम ने हर शनिवार नोकार अभियान चलाया है जिसका असर अब नज़र आ रहा है लोग साइकल की सवारी को सेहत की यारी बना रहे हैं और निगम की अपील का असर शहर की जनता में भी दिख रहा है आम दिनों के मुकाबले शनिवार को कम वहन सड़कों पर नज़र आए युवाओं ने बढ़ चड़ कर इसमें हिस्सा लिया साइकल की सवारी यानि सेहत से यारी रंग लारही राची नगनिगम की पहलो हर शनिवार नो कारव्यान से जुड़ रहे हैं लोग सेहत का ख्याल पर्यावर्ण सरक्षण के साथ पे टूल डीजल की बड़ी कीवतों से राहत का एक बेहतर निकल्ब है साइकल की सवार कुछ ऐसे ही संदेश के साथ राची नगा निगम के हर शनी पार नो कारव्यान से जुड़े लोगों को कारवांग बढ़ता जा रहा है अज चला हूँ और और ऐसे तो मैं कार का इस्तमाल करता हूँ जो आधिकारी कार है उसके जरीए कार्याले आता हूं लेकिन यह आज हमारा दूसरा सब्ता है और हम लोगों ने तैय किया है कि हर सनीवार यथा संभाव कार का प्रियोग नहीं करना है मेरी लोगों से भी अप प्रतिक सनीवार को हम लोग साइकल से ही अपने करया ले जाएंगे और लोगों से भी अपील कर रहे हैं कि प्रतिक सनीवार को कम से कम एक दिन सहर के लिए राची के लिए लोग कारों का उप्योग ना करें जो भी अपने छोटे मोटे कार्ज है वो साइकल से ही कई लोगों के लिए साइकल की सवारी उनकी पसंदिदा सवारी में शामिल है और उने इसकी खुब्या भी किनाई है साइकल चलाने से तो सरीर होता है और अभी पिट्रोल जो महंगा है उसके चलते भी से किल हम लोग चलाते हैं मुझे अच्छा लग रहा है कि साइकलिंग एक्सराइज और मतलब जैसे अकाडमी से हम लोग को मिला है यह आने के लिए तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है वाकई यह शुरुआत शांदार है जहां वाहनों के जहरीले दुएं से दमकुर्ट इंसानों के साथ शहर को कम से कम एक दिन दो प्रदूर्शन मुक्त हवा में साज देने का मौका मिलेगा नूस 11 भारत के लिए रांची से कैमरा परसन अविदास के साथ अच्छनी के रिपोर्ट